बदलना कौन चाहता है? मजबूर कर देते हैं लोग।
हेलो ब्यूटीफुल पीपल, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? Tarot lovers triple one पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। गाइस तो मैं लेकर आई हूँ आप सभी के लिए एक कलेक्टिव रीडिंग और आज रीडिंग YES और NO पर जो है आधारित होने वाली है। दो तरीके की रीडिंग होने वाली है। सबसे पहले तो एक प्रश्न जो मैं यहाँ पर ढूंढूंगी जिसका जवाब या तो YES या फिर NO में निकल कर आएगा, और दूसरा प्रश्न आपको अपने मन के अंदर सोचना है जिसका उत्तर आपको रीडिंग के अंत में मिलेगा किसी और डेक से, ठीक है। तो आज जो YES और NO की रीडिंग मैं करने वाली हूँ वो उसके पीछे का जो प्रश्न है वो ये है कि क्या आपके जो पर्सन है, आपके जो व्यक्ति है, आप जिससे अभी बहुत ज़्यादा प्यार करते हो पर दूरी बनाकर वो व्यक्ति बैठे हुए हैं, क्या ये व्यक्ति वापस आना चाहते हैं? जी हाँ, अपडेटेड रीडिंग जो है कलेक्टिव मैं करने वाली हूँ सेम टॉपिक पर। तो क्या ये व्यक्ति वापस आना चाहते हैं या फिर वापस आएंगे, ठीक है। इस पर YES और NO उनकी ही एनर्जीज को देखकर मैं आपको बताने वाली हूँ। और ये जब रीडिंग ख़त्म हो जाएगी, इसका जवाब आपको मैं तो हाँ में दूंगी या ना में दूंगी। उसके बाद अंत में आपको एक सवाल जो है अपने मन के अंदर अभी से आप सोच लीजिए कि कौन सा वो सवाल है जिसे आप पूछना चाहते हो इस रीडिंग के ज़रिए, ठीक है। तो चलिए आप मैनिफेस्टेशन प्रेयर्स और दुआओं के साथ हो जाइए तैयार। मैं आपको बताती हूँ कि क्या ये व्यक्ति वापस आएंगे। कलेक्टिव रीडिंग है तो हो सकता है आप सभी के साथ ये रेजोनेट ना हो, सभी के पर्सन की भावनाओं भावनाएं जो है ये ना हो, है ना, ये हो सकता है। तो फिर भी उम्मीद और जो है हौसला भरोसा हमें रखना पड़ता है, है ना। तो चलिए सबसे पहले इस व्यक्ति की एनर्जी आज मैं चेक करना चाहूँगी कि किस एनर्जी में है आपके पर्सन जो वापस आना चाह रहे हैं या फिर नहीं। The thinking woman number 47 की एनर्जी आई है। ज़बरदस्त सोच है, ज़बरदस्त थिंकिंग यहाँ पर इनकी नज़र आती है। अब वुमेन का शब्द यहाँ पर प्रयोग हुआ है तो अब ये मत समझ लेना कि रीडिंग सिर्फ जो है लड़कियों के लिए है, है ना, ऐसा नहीं है। बिल्कुल ये हर किसी जेंडर के लिए होता है, आप जानते ही हो। मैन वुमेन महिला पुरुष, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है TAROT रीडिंग में। पर ये जो व्यक्ति है ये वापस आना चाहते हैं या नहीं, इस सवाल का जवाब कुछ देर बाद हमें मिलेगा। पर सबसे पहले इनके बारे में बता दूं कि ये व्यक्ति शायद दिन का कोई ऐसा समय या कोई ऐसा वक्त नहीं होता कि ये व्यक्ति आपके बारे में नहीं सोच रहे।
और इस कार्ड की खासियत ये भी होती है, आपको मैं बता दूं कि थिंकिंग वुमन का मतलब क्या होता है। आपने इस व्यक्ति के बारे में हमेशा सोचा है, आपने इस व्यक्ति को हमेशा अच्छा राह दिखाया है, अच्छे मार्गदर्शन आपने दिए हैं, आपने इनको अच्छे गाइडेंस आपने जो है हमेशा दिया है। एक इंसान दूसरे की भलाई तभी सोचेगा जब वो उसको प्यार करता है या जब वो उसको उसका अच्छा समझता है, है ना, अच्छाई के लिए कुछ सोचता है। तो आपने भी ऐसा मतलब कोई कमी नहीं रखा है इनकी अच्छाई या भलाई के बारे में सोचने के लिए। आपका जो समय है, आपका जो जीवन है, जब तक इनके साथ आप रहे हो जुड़कर, तब तक आपने बस इनको ही रास्ता दिखाया है। गलत क्या है, तुम्हारे लिए सही क्या है, तुम्हारे लिए अच्छा क्या है, तुम्हारे लिए बुरा क्या है, क्या करना तुम्हारे लिए सही होगा, कैरियर पर तुम्हें क्या करना चाहिए। अगर ये व्यक्ति फेल होता चला जा रहा था, अगर ये व्यक्ति मुसीबतों में था, तो आपने एक अच्छे दोस्त की तरह, एक अच्छे प्रेमी की तरह, प्रेमिका की तरह जो है इस व्यक्ति को हमेशा रास्ता दिखाया है। और आपके पर्सन इन सारी चीज़ों को बहुत ही दिल से, दिमाग से जो है याद करते हैं कि काश आप होते तो शायद ज़िंदगी के कठिन समय में, कठिन परिस्थितियों में कोई ना कोई हल आप निकाल ही लेते। तो ये है आपके पर्सन की अंदर से, मतलब उनके जज्बात, उनकी भावना, उनकी ताकत आपसे जुड़ी हुई यहाँ पर नज़र आती है। तो चलिए बहरहाल TAROT से अब हम रीडिंग करेंगे और देखेंगे कि क्या ये व्यक्ति वापस आना चाहते हैं। गाइस, <clears throat> YES और NO का जो रीडिंग होता है आप जानते हो, इसकी एक अवधि होती है, इसका एक समय होता है। ऐसा नहीं है कि YES निकल कर आ गया तो हमेशा YES ही रहेगा या NO निकल कर आ गया तो हमेशा NO ही रहेगा। ज़्यादा से ज़्यादा ये रीडिंग एक, जिस दिन आप इस रीडिंग को देखोगे, जब आपको ये रीडिंग मिलेगी, आप काउंट कर लेना, उससे एक हफ्ते के अंदर के लिए जो है ये YES और NO रीडिंग काम करेगी, ठीक है। तो क्या ये वापस आना चाहते हैं या वापस आएंगे? जितने पॉजिटिव कार्ड उतने ही YES, जितने नेगेटिव कार्ड्स उतने ही NO। हर्मिट, क्या बात है, सुधार। ऐसा लग रहा है आपके पर्सन जो है सुधार गृह में है, रिहाब जिसे कहते हैं ना, rehabilitation centre, seven of air. तो क्यों है आपके पर्सन सुधार केंद्र में? तो देख लो यहाँ पर आया है सेवन ऑफ एयर, स्टार आया है, वाव, टेन ऑफ कप्स। आपकी energy bottom of the deck में रूल कर रही है नाइन ऑफ अर्थ। चलिए इस डेक से भी सिमिलरली ऐसे ही कुछ कार्ड्स निकालेंगे।
सवाल आपके मन में तैयार रखिए, उसका आंसर मैं बाद में दूँगी। ये तो मेरा प्रश्न है जिसका उत्तर मुझे आपको यहाँ या ना में देना है आपके पर्सन के बारे में, है ना। पर आपका सवाल किसी भी जीवन के किसी भी एक टॉपिक पर हो सकता है। पैसा, परिवार, पार्टनर, फ्यूचर, कैरियर, दोस्त, रिश्तेदार, भविष्य, किसी भी चीज़ को लेकर आपका प्रश्न हो सकता है। तो उसे आप सोच लीजिए, जिसका जवाब आपको अंत में मिलेगा। पहले आपके पर्सन के लिए हाँ या ना निकाल लेते हैं कि क्या ये व्यक्ति वापस आना चाहते हैं। जुदा हो के भी तू मुझमें कहीं बाकी है। Strength, two of wands, world, समय चक्र, फाइव ऑफ वैंड्स। बॉटम में देखिए गाइस, एक तरफ आप हो, दूसरी तरफ कोई और है। वाओ, क्वीन ऑफ सोर्ड्स। तो चलिए साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। लियो की एनर्जी बहुत आई है निकलकर यहाँ पर, फायर साइन से लियो की एनर्जी ज़बरदस्त है। उसके अलावा एक्वेरियस आया है स्टार की एनर्जी से, और साथ ही साथ वर्गो के लिए भी रीडिंग खास हो सकती है, हर्मिट आया है। इसके अलावा हमारे पास अर्थ साइन है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि, water sign, Cancer, Scorpio, Pisces, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, air sign, Gemini, Libra, Aquarius, मिथुन, तुला और कुंभ राशि, फायर साइन भी है, लियो, सेजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु और मेष राशि। तो साइन और एलिमेंट की कमी नहीं है, बस कमी है ये बताने की कि क्या इस व्यक्ति का वापस आना आपके जीवन में होगा, क्या ये तय है, क्या ये होगा ही, या फिर सिर्फ हम प्रिडिक्शन करते रह जाएँगे, भविष्यवाणी करते रह जाएँगे और इस व्यक्ति की वापसी नहीं होगी। तो सबसे पहले इस व्यक्ति की भावना आपको बता देते हैं कि अभी करंट सिचुएशन या करंट एनर्जीज कैसी है। तो सबसे पहले तो मैंने आपको बता ही दिया था कि एक व्यक्ति है कहीं दूर, <clears throat> आपकी नज़रों से दूर, आपके, आपके, आपके जिस्मों से दूर, आपकी सोच से दूर कोई एक व्यक्ति है जो बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोच रहे हैं, आपकी तारीफ़ ये व्यक्ति करते हैं, जिससे भी ये मिलते हैं या जो, जो आप दोनों को जानते हैं ना, जैसे आप दोनों के कॉमन फ्रेंड्स हो गए, रिश्तेदारों में कोई आप दोनों को पहचानते हैं, आप दोनों के रिलेशनशिप के बारे में जब भी बातें होती है तो यहाँ पर ये जिक्र आपका डेफिनेटली होता है थिंकिंग मैन या फिर थिंकिंग वुमेन का, जो ये बताता है कि बिल्कुल इनके ज़िक्र में आप हो, इनके लफ्ज़ों में आप हो, इनकी बातों में आप हो, और जब भी बात होती है आपकी तो अच्छी होती है कि आप होते तो क्या होता, और आप होते तो इनको कैसी सलाह देते, आप होते तो इनकी कैसी मदद करते, आपकी आइडियाज़ को बहुत पसंद करते हैं, आपके साथ और आपकी हेल्प सपोर्ट को ये व्यक्ति बहुत अप्रिशिएट करते हैं। और इन सारी चीज़ों को, यानी कि दुख के समय में जो आपने इनका साथ दिया है ना, उन पलों को बहुत ज़्यादा ये व्यक्ति खुद भी सोचते हैं, दूसरों तक को ये जो है व्यक्ति आपके बारे में बताते हैं कि आपसे कभी रिलेशनशिप में आकर इस व्यक्ति का नुकसान नहीं हुआ है, हमेशा कुछ ना कुछ अच्छा ही आपसे जो है मिला है, सीखने को मिला है, करने को मिला है, बोलने को मिला है, अनुभव आपसे बहुत अच्छे एक्सपीरियंस इसने बटोरे हैं। तो ये तो रही आपकी एक बात। अब दूसरा यहाँ पर देखो, आ, मैंने जैसा कि कहा कि बॉटम में ही आप रूल कर रहे हो, यहाँ पर एक तरफ है नाइन ऑफ अर्थ की एनर्जी, तो दूसरी तरफ है वही खामखा वाली एनर्जी, वही एरे गहरे नत्थु खैरे वाली एनर्जी ना, क्वीन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी। तो जहाँ पर मैं देख रही हूँ कि बिल्कुल एक व्यक्ति है जो दिल से तमन्ना रखता है, दिल से सोचता है, दिमाग से सोचता है, इनकी हर भावनाओं में जो है आप मुझे नजर आते हो। एक, एक सबसे कहते हैं ना कि लक्ष्मी जिसे हम कहते हैं ना कि हर जो है वाइफ में एक लक्ष्मी का रूप होता है, है ना। एक, एक लड़की चाहे तो एक घर को आबाद कर सकती है या बर्बाद भी कर सकती है। फिर से मैं कह दूं कि ये जेंडर बेस्ड रीडिंग नहीं है, तो मेरे, मैं खुद एक लड़की होने की वजह से, महिला होने की वजह से मेरे से मुंह से ये निकलता है। तो जो भी हो, आ, हर पार्टनर में हम वो सब गुण चाहते हैं, पर हर, हर गुण वाला व्यक्ति हमें मिलता नहीं है। हर किसी में ऐब होता है, हर किसी में कुछ ना कुछ खराबी होती है। पर आपके पार्टनर के दृष्टिकोण से, नज़रिए से अगर हम आपकी, आपके बारे में बताएं तो आपको, आप में वो, अ, कोई भी जो है अवगुण वाली बातें जिसकी जो है बुराई ये कर सके या जिसके बारे में ये व्यक्ति सोच कर जो है अपने मन को मना ले कि चलो ये पार्टनर बुरा था, इसके साथ मेरा रिलेशनशिप टूटा तो बहुत अच्छी बात है, ऐसा कभी ये सोचता ही नहीं, क्योंकि इस व्यक्ति को आप में कुछ कमी नज़र ही नहीं आती है ना। इंडिपेंडेंट हो आप भाई, कमाने वाले इंसान हो, कमा सकते हो आप, है ना, अपना दायित्व खुद उठा सकते हो, मोहताज नहीं बनना पड़ता आपको, है ना। पर बात यह है कि आपने कभी अपने आप में, आप में वो काबिलियत आपने देखी नहीं है, है ना। पर जो दूसरे लोग हैं या जो आपके पार्टनर है वो आपके इस गुणों को पहचान चुके हैं कि आप में जो है लक्ष्मी का वास है, या आप एक ऐसे इंसान हो जो किसी को भी संपन्न कर सकते हो, जो किसी को, को भी जो है साथ देकर, अगर आपका साथ किसी को मिल जाए तो वो व्यक्ति बहुत तरक्की कर सकता है लाइफ में। और ऐसे इंसान को पाना इसका, इसके लिए गुड लक होगा। ये व्यक्ति ऐसे आपको समझता है कि अगर आपको पा लिया जाए तो इनके, इनका जो बुरा लक है वो चेंज हो जाएगा और इनकी ज़िंदगी में जो है आगे बढ़ने की, तरक्की का जो भी द-, बंद, बंद दरवाज़ा है वो सारा का सारा खुल जाएगा। तो एक, एक परफेक्ट पार्टनर की छवि जो है इस व्यक्ति को आप में आज भी दिखाई देती है। तो जहाँ पर एक तरफ आप दिखाई देते हो तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि कोई और दिखता नहीं है। दूसरी तरफ यहाँ पर फिर से बॉटम ऑफ द डेक में क्वीन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि जीवन साथी और परिवार, ये जो दो शब्द है ना, इन दो शब्दों शब्दों में जो है कहीं ना कहीं जो है आपके पार्टनर का बंटवारा हुआ है, ऐसा लग रहा है। क्योंकि जितनी जगह ये आपको दे रहे हैं, है ना, दिल की इच्छाओं से, दिल की ख्वाहिशों से ये आपको मांग रहे हैं तो वहीं पर आप देखोगे कि कहीं ना कहीं एक डर भी है, एक रिस्पेक्ट भी किसी और के लिए यहाँ पर है है ना। क्वीन ऑफ़ सोर्ड्स ज़्यादातर हम कहते हैं इस कार्ड को कि या तो ये आ, उनकी माँ का कार्ड होगा, उनकी माँ की एनर्जी होगी जो बहुत खड़ूस टाइप होगी, जो बहुत आ, कहते हैं ना कि ट्रेडिशनल होगी, बहुत ज़्यादा मान मर्यादा धर्म कर्म करने वाली होगी, जिसके लिए परिवार सबसे पहले आता है, उनके बच्चों की इच्छाएँ नहीं आती। तो कहीं ना कहीं ये व्यक्ति आपका भी गुलाम नज़र आता है, कहीं ना कहीं ये व्यक्ति अपने परिवार का भी गुलाम नज़र आता है। तो इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि दो हिस्सों में जो है बटा हुआ ये व्यक्ति नज़र आता है, दोनों को ही इक्वल प्रायोरिटी देना चाहते हैं, चाहते हैं कि ये भी ना हटे, ये इसको भी ना छोड़ना पड़े और इसको भी ना छोड़ना पड़े, दोनों ही जो है दोनों के साथ मेरा रिश्ता मजबूत हो। क्योंकि एक तरफ प्यार है जिसे ये भूल नहीं पा रहे हैं, तो दूसरी तरफ कुछ और है जिसके साथ इनका शायद वो ब्लड रिलेशनशिप जिसे हम कहते हैं ना कि खून का नाता, वैसा कुछ है यहाँ पर। तो दोनों को ही जो है फेंकना या दोनों से ही अलग होना इस व्यक्ति के लिए कठिन यहाँ पर जो है हो चुका है। तो अब बात करते हैं कि कैसा ये महसूस कर रहे हैं। तो आप पहले ही आप देख लो कि सेवन ऑफ एयर यहाँ पर आया है और सेवन ऑफ एयर का जब भी कार्ड आता है, टेन ऑफ सोर्ड्स का जब भी कार्ड आता है, तो मैं कहती हूँ ये तो कहीं ना कहीं धोखे वाली रिलेशनशिप है, है ना। आपको ज़बरदस्त या फिर ऐसी बातें आपके साथ हुई है जिसका जिक्र बाद में हुआ है या जिसका खुलासा बाद में हुआ है। बहुत सी ऐसी चीज़ें हुई हैं इनके द्वारा जिसका पता आपको इनके साथ रहते हुए नहीं चला, आपको किसी दोस्त ने आकर बता दिया, कुछ राज वाली बात बता दी, इनके कुछ सीक्रेट्स बता दिए, या फिर जो है इन्होंने कुछ गलत किया है आपके पीठ के पीछे तो वो आपके सामने खुलासा हो गया। और जब भी आपने इनसे सवाल जवाब करने की कोशिश की तो इस व्यक्ति ने हमेशा आपकी तरफ पीठ ही दिखाए हैं, कभी सच्चाई से उसका जवाब आपको नहीं दिया है। तो ये होता है एक आ, कहते हैं ना कि अपने पार्टनर से लुका छिपी करने वाली एनर्जी होती है सेवन ऑफ एयर, है ना। तो मतलब गलत था ये इंसान, ऐसा नहीं है कि दूध का धुला था या बिल्कुल आ, बिल्कुल जो है पाक साफ सुथरा ये व्यक्ति था, ऐसा नहीं है। इसने कदम कदम पर कई बार आपके साथ कुछ ऐसे ऐसे छलावे किए हैं जिसकी उम्मीद आपने की नहीं थी और बाद में आपको बहुत बुरा झटका लगा भी है। तो जो भी है अपना अपराध तो यहाँ पर इसको दिख ही रहा है। वहीं पर टू ऑफ वैंड्स की एनर्जी आई है, तो टू ऑफ वैंड्स हमेशा तूफान के थमने के बाद मैं कुछ करूँगा, या फिर आ, कहते हैं ना कि लहरों के निकल जाने के बाद मैं कुछ करूँगा, या फिर रास्ता क्लियर हो जाए उसके बाद मैं कुछ करूँगा, है ना, पर मैं करूँगा। ऐसी एनर्जी होती है जहाँ पर कहने का मतलब है कि कुछ तो है जो अटका रहा है इसे, या कुछ तो है जो इसे रोक रहा है आपकी तरफ, आपके नज़दीक आने से, है ना। जब जबकि इसका माइंड इसे सही रास्ता, सही डायरेक्शन दिखा रहा है, इसका मन इसे बता रहा है कि तुम्हें उस तरफ जाना ही है, चाहे कुछ भी हो जाए, पर कहीं ना कहीं दिमाग इसका इस तरीके से जो है खेल खेल रहा है ना कि इसे रुकने पर मजबूर होना पड़ रहा है। तो आपको ये समझना है कि इस कार्ड को आप जहाँ पर इसका इंतज़ार देखोगे वहीं पर आपको थोड़ा सा डर या थोड़ी सी झिझक या थोड़ी सी हिचकिचाहट वाली एनर्जी भी नजर आएगी कि मुझे पार तो जाना है, नदिया के उस पार तो जाना है जहाँ पर मेरा प्यार रहता है, पर उस नदिया को पार करूँ तो करूँ कैसे? क्या मैं तब तक इंतज़ार करूँ जब लहरें ख़त्म हो जाए या पानी का बहाव कम हो जाए या इस नदी का पानी सूख जाए या फिर मुझे कोई नाव मिल जाए या मुझे कुछ ना कुछ एक ब्रिज या पुल मिल जाए कि जिसके सहारे मैं जो है इस नदी को पार कर सकूँ। तो आप समझ लो कि कहीं ना कहीं रिस्क यहाँ पर ये व्यक्ति उठाना नहीं चाह रहे हैं, जबकि ये जान रहे हैं कि इनको जाना है, किसी भी कीमत पर जाना है, पर कदम नहीं उठा पा रहे हैं। वहीं पर देखो फाइव ऑफ वैंड्स की भी एनर्जी आई है और फाइव ऑफ वैंड्स की एनर्जी हमें बता रही है, अब क्या बता रही है गाइस, देखो एक, एक जंग है यहाँ पर, एक लड़ाई है यहाँ पर, एक फ्रस्ट्रेशन भी आपको देखने को मिलेगा इस व्यक्ति के जीवन में ना, जहाँ पर एक तरफ प्यार है, दूसरी तरफ रुकावट है और उस रुकावट को पार करना भी चाह रहे हैं तो रुकावटें ख़त्म नहीं हो रही है, मतलब रास्ता रोक दिया गया है, ब्लॉक कर दिया गया है। इस व्यक्ति को आपकी तरफ आने से ही जो है रोक दिया जा रहा है, इस व्यक्ति को जो है तरक्की पाने से रोक दिया जा रहा है। कहीं पर भी मैं आपको बताऊं ना कि आपको लग रहा होगा कि इसको तो बहुत अच्छा कर्मा मिल गया है, ये व्यक्ति तो तरक्की पर तरक्की करता चला जा रहा है, अच्छे अच्छे दोस्त बना रहा है, नए नए रिलेशनशिप में जा रहा है, मैरिज कर रहा है, ये है वो है। पर ये मैं आपको बता दूं कि ये वो है जो आपको बस अपनी नंगी आंखों से सोशल साइट्स पर दिखता है या आपके कानों में आकर कोई भर जाता है कि तुम्हारा पार्टनर तुम्हारे बगैर बहुत खुश है, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, है ना। क्योंकि यहाँ पर जो हो रहा है इसके जीवन में ना वो बहुत अलग है। इसके जीवन में तरक्की नाम की चीज़ है ही नहीं। इस क्योंकि क्यों नहीं है, क्योंकि ये व्यक्ति पहले किसी को जो है ना गलत करके आया है। सेवन ऑफ एयर यहाँ पर आपकी एनर्जी दिख रही है कि आपने इनकी तरक्की के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी है, आपने अपना दायित्व निभाया है, आपने सब कुछ इस व्यक्ति के लिए किया है, पर इस व्यक्ति ने आपके लिए कभी कुछ नहीं किया। तो उसका जो किस्मत की ठोकर जिसे हम कहते हैं ना, वो किस्मत की ठोकर यहाँ पर अब इसको लग रही है कि हर जगह पर रुकावट ही रुकावट है, समस्या तो घिरी रहती है हमेशा, कुछ भी हासिल करना तो दूर की बात है, उस तक पहुंचते पहुंचते ये व्यक्ति रह जाता है। कहते हैं ना कि कभी-कभी लॉटरी का एक नंबर जो लॉटरी लोग खरीदते हैं उसका एक नंबर अगर नहीं मिले ना, बाकी के 5-10 नंबर मिल जाएंगे, एक नंबर नहीं मिला तो वो लॉटरी किसी और की हो जाती है। तो इसका कहने का मतलब है कि ये व्यक्ति भी उस सक्सेस तक पहुंचते पहुंचते जो है ये व्यक्ति फिर से जो है लाचार हो जाता है और इसे कभी भी तरक्की किसी भी चीज़ में मिल नहीं रही है। बावजूद इसके अलग सा कुछ हो रहा है, जैसे कि इनकी बात कोई नहीं समझे, इनकी बातों को कोई मना कर दे, इनको इग्नोर कर दे, इनको बार बार ह्यूमिलिएट कर दे, बेइज्जत कर दे कि तुम ऐसे हो वैसे हो, तुम नालायक हो, तुम किसी काम के नहीं हो। इस तरीके की जिल्लत भरी ज़िंदगी जो है आपके पर्सन अभी जो है बिताते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं पर अगर आप देखोगे कि वर्ल्ड का कार्ड आया है तो वर्ल्ड की एनर्जी क्यों आई है यहाँ पर? वर्ल्ड की एनर्जी बता रही है कि आप दोनों का जो किस्सा है, आप दोनों की जो कहानी है, आप दोनों का जो रिलेशनशिप है वो अभी अधूरा है, ठीक है, वो अभी कंप्लीशन की तरफ नहीं बढ़ पाया है। अभी यहाँ पर अगर आप चाहोगे, अगर, अगर आप सोचोगे कि इंस्टेंट रिजल्ट मुझे मिल जाए, अभी के अभी फैसला हो जाए, अभी के अभी जो सारी जो चल रही है हमारे रिलेशनशिप में, जो भी प्रॉब्लम्स चल रही है वो अभी के अभी ख़त्म हो जाए, तो ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना है, क्योंकि ये अभी के अभी होने वाली चीज़ नहीं है। क्योंकि वर्ल्ड हमें बता रहा है है ना, कि जब जब जिस जिस समय पर जैसी जैसी चोट पड़ेगी उसे तुम्हें पहले पार करना होगा, उसका दर्द झेलना होगा, अनुभव करना होगा, फिर दूसरा जो है कदम उठाना होगा। और उस कदम में शायद आपको खुशी मिले, आपको ठोकर मिले, आपको कुछ और अनुभव हो, तो उसको भी आपको पार करना होगा। तो इस तरीके से समय चक्र का हर समय हमें जब पार हम करते चले जाते हैं ना, उसका अंत होते चला जाता है, तब जाकर फाइनली एक ऐसा इनाम आपके लिए रखा गया होता है एंड में, जो इनाम आपके लिए हमेशा के लिए सुरक्षित हो जाएगा। तो आप और आपके पार्टनर के बीच में वही वो एक एक कदम वाला जर्नी, एक चक्र, समय चक्र जो है अभी चल रहा है, जो अभी एंड नहीं हुआ है। कुछ चीज़ें अभी और भी जो है शायद भुगतनी पड़ सकती है, झेलनी पड़ सकती है। और ये भी आपको मैं बता दूं कि ये चक्र सिर्फ आपके लिए दुख लेकर नहीं आएगा, ये समय चक्र आपके लिए बहुत सारी खुशियाँ भी लेकर आएगा। पर उसके लिए आपको जो है पहले इन जो नियम, जो दस्तूर है ना, इस समय चक्र का जो दस्तूर है कर्मा का, उसे जो है पार करना होगा। समझ गए आप और आपके पार्टनर को। वहीं पर स्टार आया है, तो मुझे जहाँ तक लग रहा है आज की जो स्टार की जो एनर्जी यहाँ पर आई है वो दो तीन मकसद की वजह से आई है। स्टार यही बता रहा है, सबसे पहले आपके पर्सन जानते हैं उनकी दिक्कत क्या है, उनकी समस्या क्या है, है ना। समस्या यहाँ पर आपको दिखने को मिलेगी, समस्या यहाँ पर आपको दिखने को मिलेगी। और सबसे बड़ी समस्या तो वर्ल्ड ही है यहाँ पर, है ना, जिसने आप दोनों को बिल्कुल ऑपोजिट कर दिया है, एक दूसरे के एक दूसरे के सामने तो हो पर बहुत दूर आप दोनों को जो है कर दिया है वर्ल्ड ने ना। तो दिक्कत तो बहुत है, पर इस स्टार बता रहा है एक इंसान की अजीब सी ख्वाहिश को, एक इंसान के दिल से कुछ पुकारने को या दिल से कुछ मांगने को, हक हक से मांगने को, है ना, क्योंकि इसे जो चाहिए वो इनके जो लोग हैं वो इन्हें नहीं दे पा रहे हैं, है ना, नहीं देना चाह रहे हैं। मैं ये कहूँगी कि नहीं देना चाह रहे, आपके पर्सन आपको अपना आ, बनाना चाह रहे हैं। नाइन ऑफ पेंटिकल्स मतलब परफेक्ट पार्टनर, लाइफ पार्टनर, जीवन साथी, जिसे कोई और ना ले जाए, इस तरीके की सोच आपके लिए रख रहा है। तो वहीं पर आप किसी और की नज़रों में बहुत बुरे हो, यानी कि क्वीन ऑफ सोर्ड्स की नज़रों में आप बहुत बुरे हो, आप की कोई हैसियत नहीं है, आपकी कोई इज्जत नहीं है, आपको मानो ये लोग अपना दुश्मन मानते हैं। तो इस तरीके से जो है ये व्यक्ति चाहता ये है कि बिल्कुल आपको हासिल कर ले, है ना। इनकी दुआएं, इनकी मन्नतों में ही आपको हासिल करना है, ठीक है। और दूसरी जो मन्नत इनकी यहाँ पर दिखती है वो है कि इनके जीवन का जो एक रुकावट अभी चल रहा है, जितनी भी बाधाएं आ रही है, विघ्न बाधाएं आ रही है, क्वीन ऑफ सोर्ड्स दे रही है या फाइव ऑफ वैंड्स दे रही है, तरक्की नहीं हो पा रही है ना, जितना स्ट्रगल कर लो कुछ नहीं हासिल हो पा रहा। तो एक इंसान कब तक और कितना बर्दाश्त कर सकता है ना, तो नहीं हो पाता। तो जब लोगों से मांग कर थक चुका, लोगों से, लोगों को समझा कर थक चुका, तो इसने जो है ईश्वर से ही मांगा है कि इनके लाइफ की जो कठिनाई है, जो समस्याएं चल रही है, जो अभी नाकामयाबी का जो है जीवन चल रहा है इस व्यक्ति का, वो ख़त्म हो जाए, प्रॉब्लम्स आप दोनों के बीच में जो है वो हट जाए और सक्सेसफुल जो है आप दोनों का रिलेशनशिप आगे बढ़े। ये व्यक्ति ऐसी दुआएं प्रेस कर रहे हैं। साथ ही साथ टेन ऑफ वाटर का कार्ड आया है और टेन ऑफ वाटर का सपना तो देखो जीवन साथी यहाँ पर है, लाइफ पार्टनर यहाँ पर है, टेन ऑफ कप्स यहाँ पर है और प्यार के दुश्मन भी यहाँ पर आ चुके हैं, है ना। तो ये व्यक्ति डेफिनेटली सिर्फ वापस आना नहीं चाहते, ये व्यक्ति आकर आपको अपना हमेशा के लिए अपना अपना नाम देना चाहते हैं, आपका आपसे पहचान बनाना चाहते हैं, आपके साथ वो खूबसूरत घर ये व्यक्ति बसाना भी चाहते हैं। तो टेन ऑफ कप्स ये व्यक्ति चाह रहे हैं आपके साथ। पर क्या टेन ऑफ कप्स को और आपको पाने की हिम्मत इस व्यक्ति में है? तो मैं आपसे कहूँगी बिल्कुल नहीं है, क्योंकि यहाँ पर स्ट्रेंथ का कार्ड दिखा रहा है कि इस ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा या तो मजबूर है या लाचार है या फिर बहुत इसका जो हौसला जिसे हम कहते हैं ना कि अगर इंसान में हौसला नहीं हुआ या इंसान में कॉन्फिडेंस नहीं हुआ तो वो जीतता हुआ बाजी भी ना वो व्यक्ति हार जाता है। क्योंकि मन के अंदर की जो ताकत होती है, शक्ति होती है ना, कोई भी बड़ा डिसीजन लेने के लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है और वही शक्ति आपके पर्सन के अंदर अभी बिल्कुल छिन्न हो चुकी है, बिल्कुल ख़त्म सी हो गई है। पर स्ट्रेंथ आया है जो ये बताता है आज कमज़ोर हुए तो क्या हुआ, है ना, कल तुम्हारा समय आएगा, कल तुम बलवान बनोगे, कल तुम डिसीजंस लेने के काबिल बनोगे, कल तुम लड़ने के जो है लायक बनोगे। इसीलिए एंजल्स यहाँ पर जो है साथ, सपोर्ट, भरोसा, ट्रस्ट लेकर जो है आप दोनों के रिलेशनशिप में बिल्कुल अपनी निगाहें डाली हुई है और ये वक्त के साथ आपके पर्सन में वो हिम्मत और शक्ति भी प्रदान करेगी। हर्मिट आया है तो हर्मिट का मतलब क्या? हर्मिट का मतलब मैंने आपसे शुरुआत में ही कह दिया था कि <clears throat> एक बहुत बड़ा सुधार केंद्र है ये। हर्मिट में जो भी गया तो उसके चले जाने के बाद वो दरवाज़ा बंद हो जाता है। अगर आप देखोगे ना तो इसी कार्ड में आपको दिख जाएगा कि आपको एक बंद दरवाज़ा दिखेगा, यहाँ पर कुछ नहीं है और बंद दरवाजे के ऊपर में चाबियाँ लटकी हुई है, यानी कि ये चाबी और ये दरवाज़ा, दरवाजे की चाबी बिल्कुल दरवाजे के ऊपर ही टंगी है गाइस, आप देख लो यहाँ पर, है ना। पर ये इतनी आसानी से नहीं खुलेगा, है ना। इस दरवाजे से निकलने का एक ही तरीका है, प्रायश्चित कर लो, है ना। सुधार केंद्र में गए हो तो सुधार होगा ही। बुरी आदतों को छोड़ना पड़ेगा, है ना। बुरी लत है तो बुरी लत को छोड़ना पड़ेगा। गंदगी है मन के अंदर, गलतियां हुई है अपने से, है ना, कमज़ोर है आप, है ना। आप रिश्ते में वादे करते हैं, भूल जाते हैं, आप किसी इंसान की ज़िंदगी के साथ खेल जाते हैं। और ये सारी चीज़ें जब तक आप एक्सेप्ट नहीं करोगे ना कि हाँ मैंने ये किया है, हाँ मुझसे ये गलत हुआ है, तब तक इस बंद दरवाजे की चाबी नहीं खुलने वाली। आप समझ लो कि आपके हाथों के ऊपर ही है ये चाबी, है ना, पर आप नहीं खोल पाओगे क्योंकि आपको इजाज़त नहीं है कि आप बाहर निकलकर फिर से किसी और की ज़िंदगी को बर्बाद कर दो। एक ही तो कर चुके हो, पहले उसकी प्रायश्चित कर लो, है ना। प्रायश्चित करके एक इंसान बन जाओ, है ना, एक राक्षस से इंसान बन जाओ। उसके बाद जो है तुम्हें इस दरवाजे से निकाला जाएगा जब तुम टोटली प्रायश्चित कर लोगे, वरना तुम्हारा जो है पछतावा किसी काम का नहीं है। सुधार यहाँ पर आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा नेसेसरी है। इनके लिए सुधार केंद्र ही कहूँगी मैं हर्मिट, क्योंकि यहाँ पर एक गुरु, यहाँ पर एक गुरु होते हैं जो आपके पर्सन को हर तरीके से नालायक से लायक बनाने का काम हर्मिट में किया जाता है इस बंद दरवाजे के अंदर, जिसकी वजह से ये आइसोलेटेड भी है, अकेले भी फील करते हैं। इनकी लाइफ की जो रफ्तार थी, स्पीड थी, जिस रफ्तार से ये व्यक्ति भागते थे, जिस रफ्तार से ये व्यक्ति झूठ बोलते थे, जिस रफ्तार से ये व्यक्ति जो है रिलेशनशिप तोड़ देते थे, है ना, धोखा दे दिया करते थे, वो रफ्तार तो अब मानो ख़त्म हो गई है, क्योंकि हर्मिट में रफ्तार नाम की चीज़ नहीं होती। रफ्तार में सिर्फ एक चीज़, हर्मिट में सिर्फ एक चीज़ होती है, वो है स्लोइंग डाउन, यानी कि सब कुछ रोक दिया जाएगा, सब कुछ तुम्हारा धीमी हो, धीमा हो जाएगा, है ना। तुम भाग नहीं पाओगे, दुनिया तुमसे आगे निकल जाएगी, तुम वहीं के वहीं रह जाओगे। और क्यों? क्योंकि तुम उस दुनिया में अगर दौड़ लगाना चाहते हो तो सबसे पहले ईमानदारिता तुम्हारे अंदर होनी चाहिए, और ईमानदारिता यहाँ पर नहीं है क्योंकि वो किसी के साथ गद्दारी करके आया है, है ना। तो हर्मिट में ये सारी चीज़ें हो रही है। तो चलिए सवाल का जवाब मैं आपको दे दूं कि क्या ये वाप-, वापस आना चाहते हैं? गाइज ये वापस आना चाहते हैं, डेफिनेटली आना चाहते हैं, पर यहाँ पर वापस आने का जो रास्ता है वो इतना आसान नहीं है, ठीक है। दोस्त दूसरों की बात छोड़ दो आप, क्वीन ऑफ सोर्ड्स की बातें, इनका अभी जो लाइफ में जो तकलीफें चल रही है ना, इनकी बातों को आप नज़रअंदाज कर लो, है ना। यहाँ पर जो सबसे इन्हें वापस आने के लिए एक तैयारी यहाँ पर हो रही है। पहले तो आपको बता दूं साइकिल ख़त्म होना है, दूसरा हर्मिट से आपके पर्सन को निकलना है। हर्मिट इन्हें टोटली आपके जैसा या आपके लायक या आपकी तरह बनाएगा जब तक नहीं, सबक नहीं सिखाएगा। ये व्यक्ति वापस आना चाहेंगे तो भी नहीं आ पाएंगे। मैंने कहा ना कि दरवाजे के ऊपर जो है चाबियां लटकी हुई है, तो चाबियां खोलने का हक उसी इंसान को होता है जो पवित्र होता है, जो दिल से साफ होता है, जिसने अपने गलत विचारों को त्यागा होता है, जिसने अपनी गलतियों को माना होता है, तो वो हो रहा है, ठीक है। ये व्यक्ति डेफिनेटली वापस आएंगे, पर इसके लिए समय लगेगा। समय की यहाँ पर जो है बिल्कुल स्ट्रिक्ट स्ट्रिक्ट जो है रूल एंड रेगुलेशन है। हर्मिट का मतलब ही समय होता है। मतलब आप जल्दबाजी या बहुत जल्द फैसला चाह रहे हो या बहुत जल्द आप चाहते हो कि आपके पर्सन वापस आ जाए, नहीं, ऐसा नहीं होता। हर्मिट और साइकिल दो ही कार्ड ऐसे आए हैं जो बोल रहे हैं कि रुकना पड़ेगा, इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि इस व्यक्ति के अंदर बहुत सारी चीज़ें गलत है, बहुत सारी चीज़ें गलत है। एक तो परिस्थिति गलत है ही, ऊपर से अंदर से ये खुद भी गलत है, क्योंकि सेवन ऑफ एयर नहीं आया होता तो बात कुछ अलग होती थी। सेवन ऑफ एयर तो साक्षात ये दिखा रहा है कि इसने हर घड़ी, हर कदम, हर पल आपके साथ जो है झूठ बोले हैं, बेवफाई आपके साथ की है, आपके साथ कभी खड़े नहीं हुए हैं ये व्यक्ति, है ना। इसीलिए वापस आने का जो रास्ता है वो है, पर समय के साथ, है ना, हर्मिट के साथ, चक्रा के साथ ये व्यक्ति इस दूरी को भी ख़त्म करेगा। और जो लड़ाई ये खुद नहीं लड़ पा रहे हैं ना, जो ये इनसे नहीं हो पा रहा है ना, वो चीज़ें जो है एंजल्स भी फिर इनकी मदद करेंगे, समझ रहे हो। तो चलिए, ये तो रहे आपके पर्सन के बारे में वो बातें कि यस और नो था। यस है पर उसके लिए इंतज़ार वाला यस है ये, ठीक है कि वापस आएंगे लेकिन इंतज़ार वाली घड़ी है, इंतज़ार का फल जो है आपको मिलेगा पर थोड़े समय के बाद मिलेगा। तो चलिए यूनिवर्स की तरफ से देखते हैं क्या है। स्ट्रेस नंबर सेवन की एनर्जी फिर से आ गई है निकल कर। जो आपको दिया है वही खुद को मिल रहा है, है ना। आ, कहते हैं ना कि जैसी करनी वैसी भरनी, जैसा करोगे वैसा ही भरोगे, है ना। आप कोई तीस मार खा तो हो नहीं, आप कोई भगवान तो हो नहीं कि आपको अपने किए की सज़ा ना मिले, है ना। आप इंसान हो और आपने ऐसा ही तनाव, ऐसा ही दर्द, ऐसा ही 24 घंटे का, है ना, 365, 365 दिन का जो टेंशन है आपने भी तो किसी को दिया है ना। कोई है जो आपके लिए हर वक्त तनाव ले रहा है या ले रही है, सोच रही है, तो आप कैसे जो है इस कर्मा से बच जाओगे? आप भी इस कर्मा से नहीं बच पाओगे। आपको भी उतना ही तनाव होगा, आपको भी जिल्लतें झेलनी पड़ेगी, आपको भी दर्द झेलना पड़ेगा, आपको भी अकेलापन झेलना पड़ेगा, आपको भी शिकस्त झेलनी पड़ेगी, है ना। तो ये सब तो जो है मुड़ कर आया है, घूम फिर कर आया है। आज तक आपको हो रहा है, अब से आपके पर्सन को भी हो रहा है स्ट्रेस।
The source यहाँ पर आया है। बिल्कुल सोर्स का मतलब ही होता है ईश्वर के नज़दीक होना, ईश्वर के करीब होना। जो जो इंसान ईश्वर के करीब होता है ना, जिसे इंसान से ईश्वर से डर लगता है ना, वो इंसान ऐसी गलतियाँ नहीं करता है गाइस, है ना। पर अब तक मुझे लग रहा है कि ये इंसान ईश्वर से भी बहुत दूर था, है ना। इसे डर नहीं लगता था कड़वा बोलने में, झूठ बोलने में, धोखा देने में, है ना, आपसे हमेशा अपने बारे में सोचने में इसे डर नहीं लगता था, क्योंकि इसे ईश्वर का खौफ नहीं था, अल्लाह का, भगवान का खौफ नहीं था इस व्यक्ति को। पर अब है, क्योंकि यहाँ पर इसे जो है सही रास्ता ईश्वर दिखा रहे हैं। और डेफिनेटली इस कार्ड का दूसरा अर्थ ये भी होता है कि कोई ना कोई मदद या किसी की तरफ से मदद यहाँ पर जो है आपके पर्सन को या आपको जो है मिल सकती है। ईश्वर के बहुत सारे बंदे होते हैं, आप जानते हो एंजल्स होते हैं, यूनिवर्स में बहुत सारी ताकतें होती है, तो किसी ना किसी को माध्यम बनाकर भी जो है ये व्यक्ति आपके करीब या नज़दीक आ सकते हैं, ठीक है। चलिए इस डेक से मैसेज देखते हैं। आप सवाल लेकर तैयार हो जाए, कुछ ही देर में मैं यस और नो जो आपके मन का मन का जो सवाल है ये मेरा ख़त्म हो गया गाइज। जो आपके पार्टनर का के लिए जो यस और नो था वो मेरा ख़त्म हो गया है। अब आपके सवाल की बारी है, थोड़ी देर बाद मैं आपको उसके सवाल का जवाब दूसरे किसी डेक से देने वाली हूँ, ठीक है। वाह, अपॉर्चुनिटी बेकन्स का कार्ड यहाँ पर आया है, बिल्कुल जिसका आपको था इंतज़ार। नंबर चार की एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई है, नंबर फोर इम्पोर्टेंट हो सकता है। तो जिस ऑफ़र का, जिस अपॉर्चुनिटी का, जिस रास्ते का तलाश आपको था, मुझे लग रहा है कि अब वो बिल्कुल आपके दरवाजे के नीचे है गाइस, वो बिल्कुल आपके आपके करीब आ चुका है। जो जो चीज़ें अभी तक रुकी हुई थी, है ना, वो चीज़ें आपको मौका मिल रहा है। अपॉर्चुनिटी का मतलब क्या होता है कि मौका आपको जो है दिया जा रहा है ईश्वर की तरफ से। अब ये मौका किस चीज़ को लेकर है और आपका इंतज़ार किस चीज़ को लेकर है, ये सवाल आपके लिए मैं छोड़ती हूँ। तो चलिए अब बारी है देखने की कि क्या आपके पर्सन से जुड़ा हुआ कोई सवाल है जो आप पूछना चाह रहे हो, क्या रिश्ते से जुड़ा हुआ कोई है, क्रश से जुड़ा हुआ है, पैसे या मनी से जुड़ा हुआ है, फैमिली से जुड़ा हुआ है, बाल बच्चों से जुड़ा हुआ है, एक्स्ट्रा अफेयर या मैरिज से जुड़ा हुआ जो भी प्रश्न है, देखते हैं कि इस डेक से उसका आंसर हमें यस में मिलता है या फिर नो में मिलता है।
पेशेंस का कार्ड आया है गाइज। अब ये क्या होता है? <laughs> अच्छा, आपके मन में जो भी सवाल है उसका बहुत ही जो है आ, ऐसा आंसर ईश्वर ने भेजा है ना, ना तो ये आपके लिए अभी यस है और ना ही अभी आपके लिए नो है। बस यहाँ पर क्या कहा गया है कि जो चीज़ तुमने सोचकर प्रश्न मन में लिया है, जिस प्रश्न का उत्तर तुम जानना चाहते हो, उस उत्तर को पाने के लिए तुम्हें करना होगा थोड़ा सा इंतज़ार। पेशेंस का मतलब होता है सब्र रखना, पेशेंस का मतलब होता है इंतज़ार करना, धैर्य रखना। और आपने ये कहावत सुनी ही होगी कि सब्र का फल हमेशा मीठा होता है, कड़वा नहीं होता। तो आपके उत्तर आपके लिए तैयार है, पर वो आपको तब मिलेंगे जब आपका सब्र यहाँ पर जांचा जाएगा, परखा जाएगा कि आपने कितना इंतज़ार किया है, कैसे इंतज़ार किया है, बुरा सोचकर इंतज़ार किया है, अच्छा सोचकर इंतज़ार किया है, आपने अच्छा कर्म किया है, जो भी है आपका इंतज़ार जाया नहीं जाएगा, बेकार नहीं जाएगा। ये मेरा आपको कंफर्मेशन है, ये मेरा आपको जो है हंड्रेड परसेंट ही कंफर्मेशन है, इसमें कोई शक नहीं है, डाउट नहीं है, पर आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। अब किस चीज़ के लिए सवाल दागा था? कैरियर के लिए दागा था, पैसे के लिए दागा था, पार्टनर के लिए दागा था, मैरिज के लिए दागा था, हर चीज़ आपकी आपकी होगी, पर इतनी जल्दी या इतनी आसानी से नहीं। उसके लिए थोड़ा सा पापड़ बेलना पड़ेगा और पापड़ का नाम है इंतज़ार, पेशेंस। समझ गए ना गाइज? चलिए एंजल की तरफ से आपके लिए कुछ देखा जाए। यहाँ पर सोर्स का भी कार्ड आया था और यहाँ पर हेल्पफुल पीपल की भी एनर्जी आ गई है। मुझे लग रहा है गाइस कि कोई तो मददगार, कोई तो खुदा का बंदा या खुदा की बंदी है ना, ईश्वर का कोई ना कोई एंजल यहाँ पर डेफिनेटली आपके जीवन में जो है एंजल्स भेज रही है मदद का, मदद करने के लिए, आपकी हेल्प करने के लिए, आपको रास्ता दिखाने के लिए, चाहे वो रिलेशनशिप को लेकर हो या किसी भी चीज़ को लेकर क्यों ना हो। अगर आप अकेले हो, अगर आपको मदद नहीं मिल रही है तो देखिए एंजल आपके लिए किसे भेज रही है, लोगों को भेज रही है। समझ गए? तो आप बिल्कुल अकेले नहीं हो, ये इस बात का ध्यान रखना। अगर आपसे कोई फैसला नहीं लिया जा रहा, अगर आप कंफ्यूजन में हो रहे हो, तो जो आपको गाइडेंस दे रहे हैं, जो आपको कोई अच्छा सजेशंस दे रहे हैं, रास्ता दिखा रहे हैं, तो उनको इग्नोर मत कीजिए, ठीक है? क्या पता वो इंसान ईश्वर द्वारा भेजा गया है आपकी लाइफ में आपको कुछ सिखाने के लिए, समझाने के लिए। समझ गए? तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। I hope आपको समझ में आई है, I hope आपको पसंद आई है। पसंद आई है गाइज तो वीडियो पर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगी आपसे फिर से नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते एंड बाय गाइज।